Unit 5 देख रहे हैं Communication Technologies, बहुत important chapter है यह, जो पहला chapter है, networking concepts से शुरुआत करते हैं, networking concepts, पहला part देख रहे हैं इसका, इसमें हम जो जाना चाहेंगे, वो यह है कि network क्या है, और network की जरुआत क्यों पड़ी, फिर evolution देखेंगे networking का, internet का, फिर interspace का, और फिर से हम देखेंगे कि इसकी requirement क्या है, जरूरत क्या है, इसकी need क्या थी, अलग चीज़ है, और अब requirement क्या है, फिर हम जाने के कोशिश करेंगे, अलग अलग जो technologies हैं communication में, जैसे nodes हो गया है, जैसे work stations है, server है dedicated या non dedicated, ऐसी network interface unit NIU के बारे में जानेंगे, और फिर जो switching techniques है, circuit switching, packet switching के बारे में देखेंगे, जो networks है, PAN, LAN, WAN और MAN के बारे में भी जानेंगे, और फिर जो data communication technologies है, जैसे कि channel क्या है, bandwidth क्या है, data transfer rate क्या है, इसको भी देखेंगे, तो communication का मतलब होता है बातचीत, जैने कि आप, जब आप किसी से बात करते हैं, तो क्या करते हैं, sound waves के थूँ, वो तब एक medium है, आपका ungu पहुचाते हैं, दूसरे के कान तर, तो यही communication हर जगा है, जैने कि आज, जो situation है, इसमें data आप चाहते हैं, कि data transfer हो efficiently, frequently, और बहुत तेज transfer हो, और तेजी के साथ-साथ ये भी आप जानना चाहते हैं, या करना चाहते हैं, कि data का loss minimum हो, तो वहाँ पर networking बहुत important role play करती है, तो computer networks, ये आज की society में, क्योंकि हम लोग सब internet पे हैं, network पे हैं, internet और network दोनों बहुत जुड़े हुए हैं, लेकिन दोनों में थोड़ी समानता है, विभिनता भी हैं, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, तो क्योंकि ये समझना अमूमन है कि internet ही network है, बलकि ऐसा नहीं है, जो networking होती है, किसी एक land बना दिया, van बना दिया, और वहाँ पर local network है, या फिर एक पुरे organization level पर network है, वो भी network में आता है, और वहाँ हो सकता internet ना हो, तो computer network बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं, आज की society में, और क्योंकि हम अपनी शताबदी में देख रहे हैं कि जो पूर of world है, वो आपस में connected है, computer merged है, और कैसे merged है हैं, क्योंकि communication technologies ने, आज के perspective को, पहले क्या होता था, कि हम, अगर किसी को हमें letter भी भी भेजना होता था, तो हम एक कागस भी लिखते थे, वो जाता था, उसको एक हफ़ता लगता था, फिर उनके reply आने में एक हफ़ता लगता था हो सकता है, हो सकता है, little lost भी हो जाए, तो चाहे computer system की बात करें, या आप अपने mobile की बात करें, या palm top की बात करें, tablet की बात करें, सब में बहुत important role play कर रहा है, जो old model है, single computer का, जैसे वो serve करता था, कोई एक organization की computational need है, वो आप क्या है कि अलग-अलग computer काम कर रहे हैं, ये एक ह काम को ले रहे हैं, ये इसने one by third ले लिया, वानलेजे, इसने one by third ले लिया, इसने one by third ले लिया, जैनले कि एक बटे तीन time में ही ये तीनों काम कर दे रहे हैं, और processing power भी इनकी double है, तो इस तरीके के computer अगर हम इनको आपस में यू connect कर दें, तो हम इनको कहेंगे कि ये network में हैं, तो network क्या है, what is network, इसके बारे में समझिए, कि जो peripheral devices है, आपका एक computer है, उस computer में आप USB से या OS to port से क्या connect करते हैं, आप mouse connect करते हैं, आप keyboard connect कर रहे हैं, यह और भी devices हैं, जो भी आप इससे connect कर रहे हैं, तो अगर आप अपने school की या college की computer lab को देखें, तो आपने देख computer के सारी needs को solve कर रहा है, ऐसा तो होगा नहीं, कि आपके computer के बगल में printer रखा होगा, फिर जो आपके दोस्त है, उसके computer के बगल में printer रखा होगा, ऐसा तो होता नहीं, सब के सब जुड़े हुए हो, सब के सब के पास एक network है, आप यहां से देंगे तो भी इसको command जाएगा, तो यह होता कैसे है, यह ऐसे होता है कि आपका computer और आपके computers साथ में जो आपका यह printer है, यह network बना रहे हैं, यह इस तरीके से आपस में interconnected हैं, ताकि आप data को receive कर सकते हैं, send कर सकते हैं, आप इस computer से data receive कर सकते हैं, इस printer पे data भेज सकते हैं, तो हम यह कह सकते हैं कि दो computer interconnected हैं, और अगर वो interconnected है तो वो आपस में डेटा का आधान प्रदान कर सकते हैं याने की information का exchange कर सकते हैं। एक network collection है अलग अलग computer का ये independent भी हो सकते हैं जो आपस में communicate कर रहे हैं किसी shared network medium से या अगर थोड़े हलके शब्दों में इसको simple term में बदाने की कोशिश करूँ तो computer network collection है दो या दो से अधिक आपके computers का अच्छा ये computers भी हो सकते हैं computer हम बोल रहे हैं तो आप इसको ऐसे मत समझेगा कि ये PC रखा हुआ है कोई ये laptop रखा हुआ है इसको बोलिए computing device ज़रूरी नहीं कि computer ही हो computing device ये आपस में linked है ये किसले linked है क्योंकि वो आपस में information share करना तो जब ये computer आप में network में लगा दिये तो अब जितने भी लोग इससे connected है वो फाइल share कर सकते हैं peripherals share कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया printer printer एक है लेकिन सब लोग इसमें printing कर रहे हैं modem है backup drives है या CD RAM drives है तो हर एक computer जो network पर होता है उसको हम node कहते हैं ध्यान रखेगा जो भी computing device एक network पर लगी होगी एक independent के तहद उसे हम node कहेंगे तो network क्या हो गया अलग अलग नोड जो आपस में या series कह सकते हैं nodes की जो आपस में interconnected है communication path के थूँ communication path का मतलब यह है कि एक transmission media है अब देखिए मैं इसको transmission media को दो तरहिए से बाट दूँगा एक है guided media एक है unguided media अगर wire के थूँट आप भेज रहे हैं तो वो wired हो गया यानिकि guided media हो गया fiber optic के थूँट भेज रहे हैं guided media हो गया जदी आप उसे wireless भेज रहे हैं तो unguided media हो गया है आपके कान में आप Bluetooth का वो लगाते हैं connector तो क्या होता है इसे यह आप network बना रहे है personal area network बना रहे है तो इतना small भी हो सकता है और इतना बड़ा हो सकता है कि जो internet जानते है इतना बड़ा network हो सकता है जो internet है तो जब network अलग-अलग multiple location पे connected है किसी service को लेकर और जो हो सकता है phone company दे रही हो या ISPs दे रहे हो तो लोग यह है email भेज सकते हैं अपने links भेज सकते हैं globally और बलकि आज का दमाना यह है कि video conferencing हो सकती है real time पे आप यहाँ बैटे हैं कोई मालिजी कोई दूसरे देश में बैठा हुआ है और आप उससे विल्कुल virtually real time really में बात कर रहे हैं तो ज यह सारे application जैसे आपका electronic mail हो गया या database management system हो गया यह सब background में होते हैं और यह है और यह अगर connected है तो computer networking बहुत बड़ा बहुत बड़ा रोल प्ले करती है तो आज कल का दमाना अगर देखे बहुत computer network को इतना तरजी नहीं दी जाती है लेकिन अगर computer network नहीं होगा तो ना internet ना आप इतने आसानी से चीज़े आदान प्रदान कर रहे होगे networking की need क्या है सबसे important बात आज की ऐसी चीज़ जिसके बगार नहीं जी सकते आप वो क्या है networking indispensable क्यों होगे इसको आप हटा नहीं सकते यह चीज़ ऐसी है कि अगर हट जाए तो आपका जीना दुबर हो तो इसके लिए इस सवाल का जवाब देने के लिए थोड़ा सा networking के advantages देखिए आप आप समझ जाएंगे कि यह क्यों important है पहला यह है resource sharing files और peripherals जब आप share करते हैं file को और software को एक network में क्या होता है कि अगर आप network में जुड़े हैं इस तरीके से मालीजी कोई भी network ही है कोई भी topology बना लीजी अभी यहाँ पर जब आपस में जुड़े हैं तो अलग-अलग department organization के वो हो सकता है यह डेली में हो यह बैंगलोर में हो यह मुंबई में हो यह आपस में connected है किसी हो सकता है central से हो central computer रखा हो या फिर कोई distributed system हो यहाँ पर यह तो सब एक साथ एक जगह पे हैं सब available हैं और सब चीजे सब को available है यहाँ पर है आप यहाँ पर मुंबई में backup कर सकते हैं अपने फाइल का ताकि अगर कोई हाथसा होता है कोई system अगर गरबड़ होता है कब यहाँ से इसका backup ले सके एक software है मालीजे 10 लाग का है या 50 लाग का आजकर बड़े-बड़े महेंगे software आते है जो proprietary software है अब या तो आप हर एक system पर 50 लाग का software डाल दीजे या आप central server पर डाल दीजे और कोई भी इसे use कर सके यह हो सकता है कि floating basis पे हो जब यह use कर रहा हो तो यह ना use कर रहा है अब हो सकता है लेकिन आप centrally रख देंगे तो सब आपके सब जो buying license में जो हम पैसा दे रहे हैं उसको कम देना पड़ेगा और सबके सब इसे use कर सकते है शेरिंग peripherals जैसे आपके printers है या आपके ऐसे media devices है या फिर आपके backup devices है जो बड़े expensive होते हैं आप हर एक को हर चीज पर वाइड नहीं कर सकते तो network एक ऐसा आपको एक value of added solution देता है कि आप resources अपने organization के operational costs पे use कर सकते हैं जैसे एक company है जिसके 50 computer है वो printer share कर सकते है scanner share कर सकते है hard disk तक share कर सकते हैं तो cost कितना कम हो जाएगा आप देखे 50 into printers 50 into scanner 50 into hard disk यह हो गया लेकिन आप यहाँ पर देखे 50 computer के लिए के एक printer एक scanner एक hard disk हो सकता है hard disk आप बहुत अच्छी लेले printers बहुत अच्छा लेले तब भी cost यह हो बहुत ही कम हो जाएगा जो fax system है वो भी आप fax system को integrate कर सकते हैं network के साथ जो audio और video content है वो भी आप multiple device पे एक साथ stream कर सकते हैं sharing storage अब network के आप किसी भी machine को access कर सकते है याने storage होगा उसक सकता है आप centrally नहीं रखना चाहते हैं उसको distribute कर दीजिए तो यह cost effective भी होता है और हो सकता है file की copies हो multiple location पे यह भी हो सकता है improving communication एक computer network में और या computer network आपको क्या medium दे रहा है एक communication medium दे रहा है जो बहुत powerful है fast and reliable है क्योंकि latest technology लोग use करते हैं जैसे cat six five e थी five enhanced six ci तो जो speed है इसकी एकम पढ़ गया वन जीपीप हैसकी आप normal speed पा रहे हैं एक wired technology में दी तो network को use करके बहुत लोग आपस में अलग-अलग department के अलग-अलग branches के वो एक साथ एक presentation बना सकते हैं एक साथ किसी चीज़ पे काम कर सकते हैं जो एक बहुत example होगा आप internet को use करके आप email messaging चैट रूम्स टेलीफोन वीडियो टेलीफोन वीडियो कांफिर्सिंग कर सकते हैं इंटरनेट भी तो network की तो है access to remote database यह बड़ा बहुत important use है क्या होता है कि एक average user भी remote database को access कर रहा है जैसे यहाँ पर वो बैठा है अपने system पे उसने क्या किया कि एक website जैसे make my trip या और clear tip.com खोला उस पर उन्होंने अपनी ticket book कर दी वो यह देख सकते है train का database, online university, hotel जो भी उनके requirement हो तो जो remote control है यह access programs है यह ऐसे ही चीज़ है जो आप यहाँ पर बैठे हैं मालिज़ आप किसी के system में कोई दिक्कत आ गई तो आप क्या करेंगे कि team viewer यूज़ कर लेंगे, team viewer से क्या होगा आप यहाँ से दूसरे के system में login करेंगे और वहाँ आप देखके इसको solve कर सकते हैं, जैसे माल लीज़े, आप यहाँ डेली में बैठे हैं, बैंगलोर की company से आपने कुछ लिया अब बैंगलोर की company वाला आएगा, इससे ठीक करेगा, इससे अच्छा हो, आप उसको team viewer का access दे देंगे, network के थुरू, और यह आप कहीं पर ठीक कर देगा, ना आपका समय खराब, ना उसका समय खराब, ना पैसे खराब लेकिन, एक coin के दो side होते हैं, एक अच्छा, एक बुरा, ध्यान रखेगा, networking का एक side बहुत ही अच्छा है, मतलब इसका एक side में बहुत जादा है, बैक side में थोड़ा कम चीज़े हैं, यानि कि disadvantages हैं, तो disadvantages क्या हैं, एक तो threat है, data के लिए, computer network में, अगर कोई unauthorized खुज गया यह भी technology तो है, तो अगर कोई अच्छा बंदा है, तो कोई बुरा बंदा भी है, इसका भी IQ उतना है, इसका भी IQ उतना है, यह भी enter कर सकता है, यह अगर बना सकता है, तो तोड़ सकता है, तो unauthorized access अगर किसी को मिल गया, तो आपके data को खराब भी कर सकता है, उसे चोरी भी कर सकता है, वो उसमें virus जा सकता है, वो उसमें worms जा सकता है, वो basically worm का नाम ही network के करना है, और जो file security है, बहुत हद तक जब wide area network पर हम जाते हैं, तब हमको बहुत ध्यान अपरता है, अच्छा network की इतनी अच्छी बात तो होगी, सब कुछ अच्छा अच्छा हो गया, लेकिन आपको पता है, internet कैसे develop हुआ, कहां से शुरू हुआ था, आर्पानेट से, और कैसे वो आज internet तक पहुचा है, इसके लिए बहुत समय लगा, बहुत समय लगा, तो इसको setup करना थोड़ा सा एक बार का काम है, थोड़ा सा इसमें sophistication चाहिए, और एक बार जब आप चला दिया आपने तब भैतरीन चले गए, तो बड़े जो network है, काफी costly होते है, इसको setup करना हो, और इसका maintenance भी करना होता है, ऐसा नहीं कि network लगा जिया छोड़ कि, हो सकता है, switch काम ना कर रहा हो, अब बीच में कोई load धराब हो गया हो, तो थोड़ा आपको specialist आदमी चाहिए, तो इसके बाट हुई 1969 में, इस समय computer बहुत ही तेजी सा बढ़ रहा था, उसका यू exponential growth हो रहा था, जब ये VLSI जब आया, integrated circuits की बात हो रही है, तो किस तरीके से processes की speed बड़ी, storage device में उत्पत्ती हुई, तो 1969 में पहला network ARPANET नाम से develop हुआ, हो सकता कई और भी develop हुआ, जो चीज noted है, या फिर आपके, उसमें है literature में हो, उसके बारे में बात करते हैं, हो सकता किसी जगह पे इससे भी पहले हो गया हो, तो जो US Department of Defense है, उनने एक project को sponsor किया ARPANET, एड़ पार्पानेट का full form था, Advanced Research Project Agency Network, उसका काम ये था, कि जो अलग-अलग university है, उसको US Defense के साथ connect कर दिया जाए तो जो engineers हैं, students हैं, scientists हैं, researchers हैं, वो आप उसमें चीजें एक्स्चेंज कर सके, और ये बहुत बढ़िया हुआ, लोगों ने अपना इसमें socialize होने लगे, लोगों ने इसमें game में भी शुरू कर दिया, तो ARPANET बहुत तेजी से इसका development हुआ, या इसका usage हुआ, फिर mid 80s में NSF, National Science Foundation, इन्होंने क्या किया, कि एक high capacity network बनाया, जिसको उन्होंने कहा NSFnet, जिन्होंने कहा कि, केवल academic research होगी इस network पे, तो जो primary, जो private companies थी, उन्होंने अपने network बना लिए, तो जिसको आप internet connect, द्वारा connect कर सकते थे, ARPANET से, और NSFnet से, तो ये internet का form बन, internet का form बन गया, internet का मतलब internet work, तो एक network, जो अलग-अलग network को मिलके बना, तो यहां से शुरुआत होई सब चीजों की, फिर internet, internet क्या है, internet अलग-अलग network है, ये एक network हो गया, ये एक network हो गया, ऐसे, हजारों लाखों network है, ये पूरे worldwide फैले हैं, और ये आपको क्या-क्या facility देते हैं, एक तो, remote login, file transfer, electronic, mail, और सबसे ज़्यादा आप जो use करते हैं, website खोलते हैं, जो करते हैं, वो है worldwide web, news groups, तो जो internet है, इसमें बहुत सारे network है, जो अलग-अलग companies चला रही हैं, ये आपसमें internet interconnected है, कोई एक peering point होता है, basically internet is a network of network, ये network, अलग-अलग network का भी एक network है, और पूरे visual फैला है तो ये जो super network, इसे कहते हैं, gigantic network है, इसे सूपर network हम उनाम देंगे, इसको हम कह सकते हैं, wide area network है, लेकिन ये glorified wide area network है, हम wide area network के बारे में जानेंगे, तो ये क्या करता है, छोड़े-छोडे network को लेता है, और उनको connect करता है, ताकि ये आपस में communicate कर सके, और underlying कुछ rules है, regulations है, communication क कि कुछ rules है, इन rules को हम कहते हैं, या guidelines को हम कहते है, protocols, और internet क्या use करता है, TCP IP, यानि कि transmission control protocol, internet protocol, program जैसे की web browser हो गया, FTP हो गया, file transfer protocol, इसके clients है, email clients है, ये बहुत सारी चीजे हैं, जिसके through internet या internet के users काम करते हैं, तो इस तरीके का जो rise हुआ, connectivity का, तो internet से बहुत सारी लोग connect हो गया, millions of users, तो internet initially कहां था, किवल military और academic institutions के लिए था, लेकिन अब तो ये सब के लिए हो गया, चाहे आप information के लिए रहे हो, चाहे आप trading कर रहे हो, commerce कर रहे हो, तो internet website, अब आज आपको personal, educational, political, economic, कोई भी आप मांगें, यह आपको मिलता है internet पर, interspace क्या है, यह client server software program है, जो अलग-अलग user, multiple user, जो communicate कर सकते हैं, online, real time में, चाहे audio हो, video हो, text chat हो, और यह है dynamic 3D environment, जान रखेगा, यह है dynamic 3D environment, जिसमें ऐसे लगेगा, जैसे आप real, really में है, real world में बात कर रहे हैं, यह बहुत advanced form है communication technology का जो आज जो चल रहा है, और आगे का internet जो वाला है, वो interspace ही है, याने कि, अलग-अलग तरीके से, instantly multiple sources से, एक user बात कर सकता है, देख सकता है, समझ सकता है, और अपनी problem को solve कर सकता है, requirement क्या है network की, requirement हर एक network में, क्या-क्या होना चाहिए, एक network की क्या requirement होगी, तो कम से कम दो computer तो हो, अगर दो computer नहीं होगे, एक ही computer होगा, तो इसको तो आप network नहीं कहता हैंगे, minimum तो दो network हो, जैसे एक server हो, client हो, इस इन systems में NIC card हो, network interface card, तो कि जो data आएगा, ये समझेगा, ये जो भीजेगा, इसके बीच में कोई लों को एक interfacing होगी, जो connection medium है, जैसे आप wire कर दें, unwired कर दें, wireless कर दें, cable कर दें, तो ये आपके जो communication media है, वो होगा, इसके बाद आपका operating system हो गया, network operating system सॉफ्ट है, जैसे windows, nt है, 2000, novel network है, unix या linux है, ये सारे आपके network operating solution देते हैं, network की कुछ terminology जानते हैं कि क्या-क्या शब्दों का प्रयोग होता है, जो की हम लोग देखेंगे, सुनेंगे, और जैसी हम सुनेंगे, हम समझेंगे, इससे पहले कि हम आगे बड़े, जरा node के बारे जाते हैं, nodes, या workstation, इसी भी network में, जैसे ये network है, जहा system connected है, तो ये जो network है, इस network में, जो computer है, क्या computing device है, या तो इसको आप node कहेंगे, या इसको workstation कहेंगे, जैसी ये इधर से निकल गया, network से निकल गया, तो फिर ये ये नहीं कहलाएगा node, लेकिन जैसी ये network से जुड़ गया, ये node कहला ले लगेगा, हर एक user जो network पे है, वो एक workstation की तरह काम करता है, या node की तरह काम करता है, अगर कोई node नहीं होगा, तो network नहीं होगा, server क्या होंगे, अब क्या होता है, कि आपके पिताजी हैं, वो आपको serve करते हैं, आप मुझे किताबे चाहिए, मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे आज ये खाना है, तो कौन serve करता है, पिताजी करते हैं, ऐसी network में पिताजी होते हैं, जिनको हम server कहते हैं, जो computer है, ऐसा server, वो जिसकी थोड़ी सी performance से processing तेज होगी, faster होगी और ये बाकी client को serve कर रहा होगा, ओके तो ऐसा नहीं है कि एक ही server हो, एक से जादा server हो सकते हैं हो सकता आपके चाचा जी भी आपकी मदद कर रहे हो तो हर एक server उसका एक unique नाम होता है जिसको हम IP कहेंगे या फिर इसका MAC ID कहेंगे या जो भी आप एक number इसको माने तो वो identify करता है उस node को, कैसे पता चलेगा कि ये system कौन सा है वो system कौन सा है, तो server का एक specific वो होता है server को हम दो type में divide कर सकते हैं एक dedicated होता है, एक non dedicated server होता है dedicated non dedicated, dedicated server क्या होते हैं ये अगर बड़ा network installation है जहां पर एक computer को आप रिजर्व कर दियाएगी देखी साहब ये के server का काम करेगा तो ये सारे जितने मी nodes हैं इसके साथ connected उनको data देगा, software देगा, hardware resources देगा यानि कि क्यों ये ही काम करेगा क्यों ये ही network में serve करेगा इसको हम कहेंगे dedicated server है और ये master हो जाएंगे, बाकि सब slave हो जाएंगे इसको हम कहते है master slave network non-dedicated server में मतलब यह होता कि कोई छोटा network है तो एक workstation server की तरह काम कर सकता है तो वो non-dedicated server है small server में peer-to-peer networks होते हैं इस तरीके के network जो server use करते हैं उसे हम peer-to-peer network कहते हैं और network में एक से जादा servers हो सकते हैं जो nodes को बोलेंगे जिए हम मारे पास सवान हैं आप ले सकते हैं जिसे एक file server है वो लेगा file related request printer server होगा जो printing के request लेगा एक modern server होगा जो modern related activity को देखेगा NIC या NIU network interface unit अब network interface unit ये एक device होती है बगाईदा hardware device होती है जो आप node या workstation में लगाते हैं और server में जो एक communication प्रोवाइड करेगा आपका system में एक server है यहाँ पर एक NIC होगा यहाँ पर एक NIC होगा जिसके थुरूँ आप medium transfer करेंगे तो जैसे ही एक stand-alone computer workstation बनता है तो इसको एक interface चाहिए होता है ताकि वो network से connect हो सके जिसके बगाईर वो कैसे network पर जाएगा कैसे अपने resources उसको देगा या लेगा तो NIC ये एक interpreter का का काम करता है इसको हम कहते हैं tap या terminal access point या हम इसे कहते है NIC या network interface card NIC network interface card तो जो NIC manufacture है वो इसको एक unique number देता है physical address देता है इसी को हम physical address को MAC address कहते हैं और इसी MAC address से एक computer आपका पहचाना जाता है MAC ID या MAC address switching की techniques कोन कोन सी है अगर आपको एक जगा से दूसरी जगा data भेजना है तो अलग-अलग तरीके से भेज सकते हैं आप यूँ भेज दीजे आप यूँ भेज दीजे आप यूँ करके भेज दीजे भेजने का तरीका नहीं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ अपको की डेटा की भेजने के लग-लग तरीके हैं तो दो टाइप की switching techniques है जो बड़ी use होती है और एक है circuit switching एक है packet switching तो circuit switching क्या है इसमें क्या होता है कि एक system से दूसरे system या एक node से दूसरे system की बीच में एक dedicated line होगी dedicated communication channel होगा जिससे ये communicate करेंगे इस circuit ये guarantee देता है कि आप इसका जो bandwidth है या इसकी जो frequency range है पूरी आप use करेंगे और ये तब तक इन दोनों के बीच में connector रहेगा जब तक communication चल रहा है या कहेंगे वो session के लिए पूरी तरीके से connected रहेगा अगर by chance इसमें communication नहीं हो रहा है तो ये idle रहेगा और ये दूसरे के लिए unavailable रहेगा यानि दूसरे इसे use नहीं कर सकते है एक जगा से दूसरे जगा अगर एक पूरी तरीके से connected line हो और full bandwidth का आप use कर रहे हो तो उसे हम circuit switching कहते हैं जिसे आप phone पर जब बात कर रहे हो आप जब यहां से किसी से phone पर बात करते हैं तो क्या होता है आप जब तक बात कर रहे होते तो बात कर रहे होते telephone line लगी होई है हहाँ पे जब telephone पर बात करते है telephone exchange चा करता है यह एक circuit switching देता है दो telephone की बीट में जब तक calling चल रही है उस समय जस समय काम चल रहा है तब भी बाची चर्दी और अगर आप देखे तो आपकी dedicated line है अगर आप box में जाएंगे जो EPA BX box होता है उसमें आप देखेंगे तो बाकाइदा आपकी यहाँ पर number होगा उससे आप connected रहेंगे तो इसे हम circuit switching कहते है packet switching क्या होता है packet का मतलब क्या है यह आप यहाँ पर है और आपको data यहाँ भेजना है आप कर यह data को लीजे उसको packet में तोड़ दीजे और इसको भेज दीजे चाहिए इस line से जाए चाहिए इस wire से जाए किसी भी wire से जाएगा तो कोई भी route यह ले सकता है packet का मतलब यह होता है कि आप packet जो data को उसको अलग-अलग byte में जैसे आपने 200 byte में तोड़ दिया जैसे आपका 2000 byte था तो आपने 200-200 के 10 packet बना दी हर एक packet में एक header होता है जिसमें पता होता है कि भाई source का destination source और destination कौन कौन से है मतलब इस packet को पता होता है कि मुझे जाना का है यही काम IP का है TCP IP का काम, TCP IP protocol का काम ही है तो हर एक packet जो होता है वो independent ली जाता है अब यह दस एक साथ जा रहे है एक यहां से जा सकता है तो advantage packet switching का यह है कि जो packet है वो अलग-अलग जगह से जा सकता है जो भी उनको खाली मिला वहां से चले गए तो जो first come first basis पे जो पहले आ गया वो चला जाएगा और फिर जब network overload हो गया तो हो सकता है कि जो packet से वो discard कर दिये जाए या drop कर दिये जाए तो यही fundamental technology है internet बेदी और बहुत सारे local area network बेदी अब जब यहां पर यह पहुंच जाते हैं तो सारे के सारे packet को लिया जाता है इनको assemble किया जाता है और फिर उसके बाद ये system इसे पढ़ता है अलग अलग type की network से तो network एक छोटा सा दो system भी हो सकते हैं हो सकता है कि बहुत बड़ा network भी हो तो localize भी हो सकते हैं पूरे grove में भी फैले हो सकते हैं तो network पुरी तरीके सा size और complexities में vary करते हैं तो अलग टाइप के network होते हैं जैसे postal area network postal area network सबसे छोटा network होता है इसमें आप computer network एक individual आदमी के आसपास होगा जैसे mobile computer है cell phone है इसमें क्या है PDAs है अब यहाँ पर आप इस जगा पे अगर आप कुछ और चीज़ connect करते हैं जैसे आप USB या firewire technology यूज़ करते हैं बगर cable के या cable से आप देखें आपने system अगर computer पर आपके आपके गॉंगा लगा देते हैं वायर के त्रू को जोड देते तो parcel area network बन रहा है तो parcel area network जो होता है Bluetooth यूज़ करता है IR यूज़ करता है infrared यूज़ करता है तो इसका range जो होता है 10 meter करीब 30 feet अगर pan को बोलें कि pan कहां सा काम करेगा तो जो 10 meter के अंदर-अंदर आता है आप उसको कहेंगे कि ये pan है एक तरीके का ये local area network की है जो एक individual के लिए है individual इंसान के लिए local area network क्या है local area network में जो network devices है वो connected होते है distance कम होता है इतना कम नहीं होता कि वो एक आदमी के आसपास हो जैसे pan की तरह तरह दूर भी नहीं होता कि वो बहुत बड़ा हो जाए तो ये एक building आप समझ लीजिए campus समझ लीजिए कुछ kilometer तो हो सकता है land तीन computer ही जुड़े हो दो computer ही जुड़े हो हो सकता है कि organization में thousand computers हो इसका मतलब एक तरीका आप दे रहे है ताकि सारे लोग जो expensive devices है जैसे laser printer हो या और devices जो होते है scanner वगर वो आपस में connect कर सके और आपस में बाचीदी कर सके तो आप हमारे पास आज के दिन में wireless land है WLAN ये wireless network पे काम करता है और एक land उसको आप connect कर सकते हैं दूसरे land से भी चाहे आप telephone line या radio waves के थूँ connect करें तो इसमें कोई limit नहीं है कि इतने computer आप लगा सकते हैं क्योंकि land तो एक area पे depend कर रहा है कि हम एक organization ये campus level की बात कर रहे हैं तो आज जो अलग-अलग protocols है हमारे पास वो और इसको आगे बढ़ा रहे है चाहे वो business आप करना चाहते हो educational organization में worldwide इसका एक तरीके से proliferation हो गया, emancipation हो गया जो इसका बढ़ावा हो गया है metropolitan area ने तरह मैं कहते है ये थोड़ा land का बड़ा रूप है technology ये same use कर रहा है लेकिन ये S&E की एक ही building होगा या एक ही campus होगा ये और दूर तक जा सकता है चाहे private हो पब्लिक हो ये land से तो बड़ा है man लेकिन WN से कम है, wide area network से कम है तो man में हम कैसे categorize करेंगे कि ये man कैसा है एक तो इसमें जो connection होगे वो high speed होगे इसमें optical fiber होगे या और ऐसी चीज़ होगी जो आपको बहुत तेज speed दे रहे है और जिसे example के तरह मैं लूँ एक man जो data और wise दोनों को दे रहा है तो हो सकता है ये local cable television network हो इसको भी आप man कह सकते है तो man जो metropolitan area network है ये इसकी जो communication links है जो equipment है वो हो सकता है कोई consortium इसे own कर रहा हो या कोई single network provider इसे use कर रहा हो sell कर रहा हो इसकी service कर रहा हो और क्योंकि man technologies दोनों LAN और WAN जो इसके बाद आने वाला है उससे लेता है तो it is also frequently used to provide a shared connection to other networks तो ये एक shared connection भी देता है जो इसके ऊपर आने वाला है network WAN उसको ये service भी provide करता है तो wide area network WAN जैसे बता रहा है नाम ही बता रहा है wide area नाम ही इसका wide है country में या पूरी continent में इसमें बहुत सारे commercial private communication line होंगे ताकि computer आपस में connected रहे है तो WAN आपको एक तरीके से अलग-अलग land देता है याने multiple lands है तो अलग-अलग lands है वो आपस में किस से connected है चाए phone lines हो, dial up phone lines हो, etc. link हो, high speed fiber optics हो या आपके data packet carrier services हो उनसे ये connected है तो wide agent networking हो सकता है कि इतनी छोटी हो सकती कि जैसे modem हो, modulator, demodulator और remote access server हो जो employees को मिल रहा है ताकि employees अपनी information ले सके या हो सकता है कि बहुत सारी branches है globally जिसमें कुछ special routing protocols लगे है कुछ filters लगे हुए है ताकि data को कम expense से भेजा जा सके जैसे आपके telephone exchange का अगर example ले, जो एक van का part है वो भी एक van का part है तो हर एक computer आप उस telephone exchange में वो connect हो सकता है ये देखे, आप telephone से तो आप telephone लगाएंगे तो क्या होता है आप जहां से आप America भी बात कर सकते है आप England भी बात कर सकते है कैसे बात करते हैं आप बोल रहे हैं मैं telephone से कैसे कर सकता हूँ क्योंकि वो एक wide area network का भी तो part है तो जो सबसे बड़ा van है वो क्या है internet internet van है पूरे entire globe में वो covered है अब data communication technologies में जब हम network के बारे में पढ़ना चाहते है तो हमें data communication technologies के बारे में जाना चाहिए जैसे channel क्या होगा है एक communication channel क्या है एक communication channel एक medium है जिसके through transmission होने वाला है message का एक point से दूर से point इसको इस तरी के समझेए कि एक रास्ता है तो एक पूरा physical medium हो सकता है जैसे पूरा का पूरा telephone line हो सकता है trans channel, optical fiber हो सकता है coaxial cable हो सकते है, twisted pair हो सकते है या फिर जो अलग-अलग carrier frequency है जो transmit होती है एक line पे एक ही time पे इसको भी हम कह सकते है कि ये भी एक channel है तो speed के हिसाब से तीन अलग-अलग category में communication channel को divide किया गया है एक narrow band जो slow होता है थोड़ा सा slow है और ये ट्राफ लाइन और low speed terminal के लिए use होता है एक voice band है ये telephone communication के लिए और broadband आखरी जो है वो broadband जो सबचे fastest है और जिसमें बहुत सारा data आप एक साथ volume of data high speeds पर भेज सकते है bandwidth क्या है फिर bandwidth का मतलब सीधा मतलब होता है कि highest frequency f2 minus f1 highest frequency और lower frequency के difference तो electronic communication में bandwidth का मतलब ये होगा कि range of frequency कितनी available है transmission के लिए data लिए इसको हम express करते हैं क्योंकि frequency है इसको हम hertz में represent करते हैं इसका मतलब सीधा है कि highest frequency और lower frequency में difference कितना है जैसे माल लिए जो typical voice signal है उसका bandwidth कितना होता है 3 kHz तो जतना ज़्यादा आपका bandwidth होगा communication system का उसकी उतनी ज़्यादा capacity होगी इसका मतलब उतना ज़्यादा data उसमें से जा सकता है एक particular time तो computer networking में ये सब चीजे बहुत सारी है और bandwidth को अमूमन इस तरीके से data transfer के हिसाब से जोड़ा जाता है इसको data transfer bandwidth को आपस में जोड़ के बात किया जाता है data transfer rate ये जितना data जा रहा है किसी time पे कितना data digital form में एक जगा से दूसी जगा move हो रहा है पड़ी unit time मान सके हैं आप इसको जो जितनी ज़्यादा आपकी जगा होगी जैसे आप में आप कहा कि आपर मैंने एक पानी के लिए pipe लगा जिया है जितना बड़ा pipe लगाएंगे उतना ज़्यादा पानी जाएगा बिलकुल उसी तरीके से जितनी ज़्यादा bandwidth होगी उतना ज़्यादा डेटा जाएगा तो उतना अच्छा डेटा ट्रांसफर रेट रहेगा इसको हम throughput भी कह रहे है throughput यानि कि जबकि डेटा ट्रांसफर रेट जो हम apply करते हों वो क्यों डिजिटल डेटा stream को कर रहे हैं लेकिन इसको throughput भी बहु सकते हैं डेटा रेट को हम क्योंकि हम डेटा की बात कर रहे हैं तो BPS में नापते हैं bits per second, bits का मतलब होता है data जो board unit है जिसे हम कहते है 1 bit per second, इसको भी यूज़ किया जाता है लेकिन mostly इसको यूज़ किया जाता है तो board rate, bit rate इस तरीके से बोला जाता है कितना तेज डेटा जा रहा है एक point से दूसरे point इसको हम इसी में आपते हैं जैसे आपका ISP एक internet connection आपको offer कर रहा है वो खहता है कि आपका data transfer rate या आपको 4 Mbps की speed में देगी आपको 1 Gbps की speed में देगी तो ये जो 4 Mbps बोल रहे हैं आपको data transfer rate पी बात कर रहे है तो हमने क्या देखा network network collection है independent computer का जो आपसे बात करते हैं किसी shared network medium नोड का मतलब एक computer या computing device किसी network पे लगी हो server का मतलब एक ऐसा computer जो client को या slaves को share करेगा data software या hardware resources NIC या network interface unit को एक ऐसा device है जो server और workstation या node की बीच में communication स्थापित करने में मदद करता है circuit switching और packet switching ये दो अलग switching technique है communication की इस technique में एक dedicated line होती है यानि कि complete physical connection होगा जब दो नोड आपस में बात कर रहे होंगे packet switching का मतलब जब दो आपस में बात कर रहे होंगे तो ज़रूरी नहीं है कि आपस में connected हो आप किसी भी communication की media के तुरू भेज सकते है packet को तोड़के और ये जाके यहां पर जूड जाएगा personal area network का मतलब है एक single आदनी के आसपास जो network बन रहा है उसे personal area network local area network का मतलब ये होता है कि थोड़ा छोटा distance करीवन 5 km से कम तक का distance ये होता है 10 मिटर से कम का distance ये 5 km से कम का distance 5 से 50 km का जो distance होगा उसको हम man या metropolitan area network कहेंगे 50 km से उपर जो भी आएगा उसको हम van कहेंगे wild area network ये continent और country तक भी फैल सकता है internet ये सबसे बड़ा van है इसमें सारे के सारे अलग-अलग network है छोड़ी-छोड़ी जो आपस में interconnected है interspace एक client server software program है जो अलग-अलग user को communicate करने देता है real time में audio होच और video होच और text एक dynamic 3D environment channel क्या होता है एक ऐसा medium जो हम use करते है transmission के लिए एक point से दूसरे में data हो चाहिए voice हो और जो bandwidth है उसका मतलब है कि जो range of frequency यानि highest frequency और lowest frequency में जो difference है जितना आपके अने level है कि data transmission हो सके उसे हम bandwidth करें तो यह बात हुई इस chapter की बहुत शुक्रिया बहुत मैंबानी आप सबी की